आजकल music system में इतने सारे ऑप्शंस हैं, stereo speakers, mono speakers, surround system, 5.1, 7.1.2, Dolby Atmos, कि कंफ्यूजन ही हो जाता है ये सब क्या है आखिर। Don't worry, आज हम ये सब के बारे में हम जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम सब किसी भी आवाज़ को सुन के उसकी लोकेशन का अंदाज़ा लगा सकते हैं और ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो आवाज़ कितनी दूर से आ रही है। जो Mono speakers होते हैं वो आपके कानों तक एक जैसी आवाज़ पहुंचाते हैं, यानी Mono speakers के थ्रू आप आवाज़ में लेफ़्ट एंड राइट को समझ नहीं पाएंगे। आवाज़ आपको ऐसा महसूस होगी कि वो सेंटर से ही आपकी तरफ आ रही है। लेकिन जो stereo speakers होते हैं उसमें आप आवाज़ को लेफ़्ट से राइट से कहाँ से आ रही है ये भी आप महसूस कर सकते हैं। ओवरऑल आपको ऑडियो का 3 डायमेंशनल इफेक्ट महसूस होगा। ज़्यादातर हम stereo speakers को म्यूज़िक सुनने के लिए ही यूज़ करते हैं या नॉर्मल टीवी देखने के लिए भी stereo speakers का ही यूज़ किया जाता है। चलिए mono एंड स्टीरियो ऑडियो को सुन के देखते हैं कि कैसा एक्सपीरियंस आता है। अब समझते हैं Surround sound को। ये साउंड ज़्यादातर आपको मूवीज़ हॉल में सुनाई देता है। Surround sound का एक्सपीरियंस सबसे बेस्ट मूवीज़ देखने के लिए ही किया जाता है। इसमें दो कैटेगरीज है, 5.1 और 7.1.2। 5.1 में 5 का मतलब है 5 ऑडियो चैनल्स होते हैं, एक आपके सामने, दो सामने में लेफ़्ट एंड राइट, दो पीछे में लेफ़्ट एंड राइट, और एक होता है बेस के लिए यानी कि वूफर। तो ओवरऑल हो गया 5.1। लेकिन 7.1 में दो एक्स्ट्रा ऑडियो स्पीकर्स भी होते हैं, लेफ़्ट में और एक राइट में, तो टोटल 7 हो गए, और एक वूफर और दो एक्स्ट्रा स्पीकर्स ऊपर में सीलिंग में लगाए जाते हैं ताकि आपको कोई भी आवाज़ ऊपर से सुननी हो तो उसके लिए भी स्पीकर्स दिए हैं।
तो इन सारे स्पीकर्स की मदद से हम आवाज़ को अपने सराउंडिंग में महसूस करते हैं, जैसे कि मूवी हॉल में किया जाता है। मान लीजिए आप मूवी में देख रहे कार राइट टू लेफ्ट जा रही है, तो स्पीकर्स की मदद से आपको यही सुनाई देगा कि कार पहले राइट में थी फिर लेफ्ट में चली गई। ओवरऑल आपको एक सराउंडिंग एक्सपीरियंस आता है। इसी को ही एटमॉस कहा जाता है। डॉल्बी ऐसी कंपनी है जो ऐसे एटमॉस साउंड को बनाती है। कई मूवीज़ में डॉल्बी एटमॉस का ही यूज़ किया जाता है ताकि आपको ऐसा लगे कि आप खुद मूवी में प्रेजेंट हो और हर एक चीज़ आपके आजू बाजू सराउंडिंग में चल रही है। तो एक बार हम खुद महसूस करके देखते हैं ये Surround sound कैसा होता है। Surround sound system में कई सारे स्पीकर्स यूज़ होते हैं और ये पूरा सेटअप थोड़ा महंगा भी होता है, लेकिन इसी का ही एक छोटा सा अल्टरनेटिव भी है, वो है साउंड बार। एक सिंपल साउंड बार लगाने से आपको ऑलमोस्ट वैसा ही साउंड इफेक्ट महसूस होगा जैसा कि Surround sound से आता है, बट एग्जैक्टली वैसा एक्सपीरियंस नहीं होगा, लेकिन ये एक अच्छा अल्टरनेटिव भी है। तो I hope आपको mono speakers, stereo speakers, surround sound system, 5.1, 7.1.2, Dolby Atmos, ये सब कुछ क्लियर हुआ होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और channel को सब्सक्राइब करें। Thank you so much and till then enjoy the beautiful sound of the life.